हाँ तो guys, finally Flipkart big Diwali sale का ऑफिशियल टीजर पेज लैंड हो चुका है। ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर से ये सेल स्टार्ट होने जा रही है और जो लोग प्लस मेंबर हैं उनके लिए ये सेल बीस अक्टूबर से शुरू हो जाएगी। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज़, इस बार एस बी आई बैंक के debit card as well credit card पर टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट है। अब एस बी आई बैंक के कार्ड जनरली सभी लोगों के पास होते हैं। इसी के साथ अमेज़न पर ऑलरेडी सेल चालू है। अब ये लास्ट चांस है किसी भी फ़ोन या किसी भी प्रोडक्ट को अच्छे प्राइस पॉइंट पर बाय करने के लिए। अब ऐसी जो दो सेल हैं जैसे कि big billion day sale, Diwali sale, Amazon great Indian festival sale, वो आपको अगले साल देखने को मिलेगी। तो ये लास्ट चांस है अगर आपको कोई भी प्रोडक्ट या कोई भी फ़ोन अच्छे प्राइस पॉइंट पर बाय करना है। मुझे उम्मीद है इस वीडियो को देखने के बाद आपकी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। फिर भी दोस्तों अगर आपके मन में कोई भी सवाल बाकी रह जाता है तो आप मुझे नीचे कॉमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई देता हूँ या आप देख सकते हैं। कहीं मत जाइए मुझे छोड़कर, सारी चीजें मैं आपके साथ शेयर करता हूं। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, मैं खुद से फोन को बाय करता हूं और उसे अच्छे से टेस्टिंग करने के बाद आपके लिए ऑनेस्ट रिव्यू लेकर आता हूं। तो ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब कर सकते हैं। शुरुआत करते हैं आईफोन फिफ्टीन के साथ। बिग बिलियन डे सेल में जो ऑफर थी वही सेम ऑफर है। फिफ्टी थाउजेंड रुपीज के प्राइस पॉइंट पर आईफोन फिफ्टीन देखने को मिलेगा। इसका ऑफिशियल टीजर पेज भी आ चुका है। नेक्स्ट है iPhone fifteen plus, sixty thousand rupees के प्राइस पॉइंट पर यह फोन देखने को मिलेगा। दोनों आईफोन काफी अच्छे हैं, खास करके कंटेंट क्रिएशन अगर आपकी प्रायोरिटी है तो आप आईफोन फिफ्टीन या फिर आईफोन फिफ्टीन प्लस दोनों में से कोई भी एक स्मार्टफोन के साथ जा सकते हैं। दोनों ही फोन में सारी चीजें ऑलमोस्ट सेम टू सेम है, तो कहां पर डिफरेंस है? तो आईफोन फिफ्टीन प्लस में आपको डिस्प्ले की जो साइज है वो थोड़ी बड़ी देखने को मिल जाएगी। इसी के साथ बैटरी बैकअप भी आपको ज्यादा देखने को मिलेगा आईफोन फिफ्टीन प्लस में। नेक्स्ट स्मार्टफोन है Samsung Galaxy S twenty four plus, sixty five thousand rupees के प्राइस पॉइंट पर यह फोन देखने को मिलेगा। टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर का सैमसंग ब्रांड का ये फ्लैगशिप स्मार्टफोन है। नेक्स्ट स्मार्टफोन है Pixel eight, thirty six thousand rupees के प्राइस पॉइंट पर यह काफी अच्छी डील है। अगर आपको गूगल पिक्सल का कोई फोन लेना है तो डेफिनेटली आप इस फोन की तरफ देख सकते हैं। नेक्स्ट स्मार्टफोन है Nothing phone two A plus, twenty one thousand five hundred rupees के प्राइस पॉइंट पर यह भी काफी अच्छी डील है। उसके बाद है I Q Neo nine Pro, ये डील आपको अमेज़न पर देखने को मिल जाएगी। विदाउट कार्ड इस फोन की प्राइस थर्टी फोर थाउजेंड है और आई सी आई सी आई बैंक के क्रेडिट कार्ड पर प्रीपेड ट्रांजैक्शन करोगे तो two thousand two fifty rupees का इंस्टेंट डिस्काउंट है। तो जो इफेक्टिव प्राइस होगी thirty one thousand seven hundred forty nine rupees. ज्यादा जानकारी के लिए आप चैनल पर जाकर रिव्यू वीडियो देख सकते हैं। इस फोन में प्राइस पॉइंट के हिसाब से जो चीजें ऑफर की गई हैं वो सही है। नेक्स्ट स्मार्टफोन है Samsung Galaxy S twenty three Ultra, seventy five thousand इस फोन की इफेक्टिव प्राइस है आफ्टर बैंक डिस्काउंट। पॉसिबल हो तो ऑफलाइन मार्केट में भी एक बार ज़रूर से चेक कर लीजिए। ये फ़ोन सिक्सटी फाइव थाउजेंड से भी नीचे की प्राइस पॉइंट पर देखने को मिल सकता है। तो अगर आप एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा लेना चाहते हो तो एक मरतबा आप ऑफलाइन मार्केट में भी चेक कर लीजिए।
वहां पर भी काफी अच्छी प्राइस पॉइंट पर ये फोन देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट स्मार्टफोन है Samsung Galaxy S twenty three F E, twenty nine thousand इस फोन की प्राइस रहेगी। ऑफिशियल टीजर पेज आप देख सकते हैं। अगर आपका हैवी यूसेज है, हैवी गेमिंग करना आपकी प्रायोरिटी है, ज्यादा बैटरी बैकअप मिलना चाहिए, तो इस कंडीशन में ये फोन आपके लिए बिल्कुल भी नहीं है। तो फिर इस फोन को किस यूजर के लिए डिजाइन किया गया है? तो कैमरा अगर आपकी मेन प्रायोरिटी है, फिर चाहे वो वीडियो क्वालिटी हो, फोटो क्वालिटी हो, दोनों चीजें अच्छी होनी चाहिए। इसी के साथ कंटेंट क्रिएशन आपकी मेन प्रायोरिटी है, मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस अच्छा होना चाहिए with dual speaker, secure software experience चाहिए और लंबे टाइम तक मतलब कि छह साल तक आपको एंड्रॉइड अपडेट भी मिलने चाहिए। इसी के साथ बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी होनी चाहिए, नॉर्मल से थोड़ा सा हैवी भी अगर आपका यूज है तो कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ये जितनी भी मैंने ये सारी चीजें बताई, अगर आपको जरूरत है तो डेफिनेटली आप इस कंडीशन में Samsung Galaxy S twenty three F E को कंसीडर कर सकते हैं। ध्यान रहे दोस्तों, नॉर्मल अगर आपका यूसेज है तो कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन अगर आपने इस फोन को थोड़ा सा भी ज्यादा यूज किया तो दिन में दो मरतबा इस फोन को कंपलसरी चार्ज करना होगा। तो प्रोज और कॉन्स दोनों चीजें मैंने आपके साथ शेयर कर दी हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आप डिसीजन ले सकते हैं। नेक्स्ट स्मार्टफोन है Samsung Galaxy S twenty four. दो हज़ार चौबीस का ये सैमसंग का फ्लैगशिप स्मार्टफोन है। दिवाली सेल में आप इस फोन को पचपन हज़ार रुपीस के प्राइस पॉइंट पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इस फोन की सारी चीजें टॉप नॉच हैं, कहां पर आपको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा तो वो है बैटरी बैकअप। अगर आपका नॉर्मल से थोड़ा सा हैवी यूसेज है तो इस फोन की बैटरी आराम से एक दिन तक चल जाती है, लेकिन अगर आपका ज्यादा यूसेज है तो फिर इस कंडीशन में शाम को सात बजे आपको फोन को चार्जिंग पर रखना होगा। हैवी यूसेज में मुझे साढ़े पांच घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम देखने को मिला है। नेक्स्ट स्मार्टफोन है Samsung Galaxy S twenty three. पिछले काफी दिनों से ये फोन काफी ज्यादा चर्चाओं में है। बीबीडी सेल में जिस प्राइस पॉइंट पर ये फोन देखने को मिला था वही सेम प्राइस इस फोन की रहेगी, thirty eight thousand. iPhone thirteen, fourteen, fifteen से ये फोन काफी अच्छा फ्लैगशिप एक्सपीरियंस ऑफर करता है। सबसे पहले दोस्तों अभी ये फोन काफी अच्छे प्राइस पॉइंट पर देखने को मिलता है। दूसरी चीज, एस ट्वेंटी थ्री में आपको टेलीफोटो लेंस मिलता है जो कि iPhone thirteen, fourteen, fifteen, even sixteen में भी नहीं है। सैमसंग एस ट्वेंटी थ्री में काफी यूजफुल कस्टमाइजेशन के ऑप्शन है जो आपको आईफोन में भी देखने को नहीं मिलते। इवन आपको सैमसंग एस ट्वेंटी थ्री में काफी सारे ए आई के फीचर्स भी देखने को मिलते हैं जो आपको आईफोन में देखने को नहीं मिलते। अब दोस्तों iPhone thirteen, iPhone fourteen, fifteen ये फोन किन लोगों के लिए हैं? तो जो लोग कंटेंट क्रिएशन करना चाहते हैं, जिनकी मेन प्रायोरिटी रियर कैमरा से four K video recording shoot करना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उन लोगों के लिए आईफोन है, क्योंकि वहां पर आईफोन बेटर परफॉर्म करता है compare to Samsung Galaxy S twenty three. लेकिन जब बात आती है फ्रंट कैमरा की, तो वहां पर Samsung Galaxy S twenty three का फ्रंट कैमरा अच्छा परफॉर्म करता है, फिर चाहे वो फोटो क्वालिटी हो या फिर वीडियो क्वालिटी हो कंपेयर टू आईफोन। शुरुआत करते हैं दोस्तों सबसे पहले बैटरी बैकअप के साथ, क्योंकि यहां पर ही सबसे ज्यादा कंफ्यूजन है। Three thousand nine hundred M A H की बैटरी इस फोन में ऑफर की गई है। नॉर्मल यूसेज है आपका तो एक दिन इस फोन की बैटरी आराम से चल जाएगी फुल चार्ज पर।
अब नॉर्मल यूसेज का मतलब पूरे दिन में अगर आपने किसी को काम की वजह से पंद्रह कॉल डायल किए या फिर पंद्रह कॉल रिसीव किए, इन शॉर्ट एक घंटे तक आपने फोन पर बात की। सेकंड थिंग, आधा घंटा आपने रील्स देख लिया, आधा घंटा आपने वीडियोस देख ली और पंद्रह से बीस मिनट आपने गेमिंग कर ली और एक घंटा आपने जो भी सोशल मीडिया एप्लीकेशन है उसको यूज किया, तो इस कंडीशन में आपको इस फोन से एक दिन का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा। मैं दोस्तों आपको स्क्रीन ऑन टाइम भी दिखा रहा हूं, लेकिन जो स्क्रीन ऑन टाइम का फैक्टर है वो डिपेंड करता है यूसेज पैटर्न पर। मेरा यूसेज कुछ अलग है, आपका कुछ अलग है, सबका यूसेज डिफरेंट डिफरेंट होता है। पांच घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम मुझे हैवी यूसेज में देखने को मिला है। और दोस्तों अगर आप दो दो घंटे तक वीडियोस देखते हो, रील्स देखते हो, फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग करते हो, तो फिर इस कंडीशन में कोई शक नहीं है इस फोन को आपको दिन में दो मरतबा चार्ज करना होगा। अब दोस्तों हीटिंग इश्यू की भी बात कर लेते हैं। मैंने एक्सट्रीम लेवल तक इस फोन को ज्यादा टाइम तक यूज किया तो फोन का टेम्परेचर उनचास डिग्री क्रॉस कर गया, आप देख सकते हैं। उसके बाद कोई भी एप्लीकेशन मैं ओपन करूं तो मुझे ये मैसेज शो हो रहा था टेन मिनट तक, can't open app phone overheating. कहने का मतलब ये फोन भले ही कितना अच्छा है, लेकिन अगर आपका हैवी यूसेज है, मतलब आप ज़्यादा देर तक हाई ग्राफिक वाली गेमिंग खेलते हो, तो ये फ़ोन आपके लिए बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपका नॉर्मल से थोड़ा सा ज़्यादा यूज़ है तब आपको इस फ़ोन से कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। काफ़ी अच्छा ये फ़ोन परफॉर्म करता है। नॉर्मल से थोड़ा सा ज़्यादा अगर आप यूज़ हैं तो ये फ़ोन स्पेशली आपके लिए ही डिज़ाइन किया गया है। अब चार्जिंग टाइम की भी बात कर लेते हैं तो ये फ़ोन पच्चीस वोट की स्लो चार्जिंग को सपोर्ट करता है। बॉक्स के अंदर आपको चार्जर देखने को नहीं मिलेगा, पच्चीस वोट का चार्जर आपको अलग से बाय करना होगा। जीरो टू हंड्रेड परसेंट मुझे इस फोन को चार्ज करने में पच्चीस वोट के चार्जर से मैंने इस फोन को चार्ज किया था, अस्सी मिनट का टाइम लग जाता है और पंद्रह वोट की वायरलेस चार्जिंग को भी ये फोन सपोर्ट करता है। I hope दोस्तों बैटरी को लेकर आपकी मोस्ट ऑफ कंफ्यूजन दूर हो गई होगी। फिर भी दोस्तों अगर आपके मन में कोई भी सवाल बाकी रह जाता है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। फोन की जो डिजाइन है वो काफी ज्यादा प्रीमियम है, काफी कॉम्पैक्ट साइज का ये फोन है। वन हैंड से इजीली आप इस फोन को यूज कर सकते हैं। I P sixty eight की रेटिंग है, U S B three point two gen type C port है जो आईफोन सिक्सटीन में भी नहीं है। आप इस फोन में डुअल सिम यूज कर सकते हैं या फिर एक ई सिम और एक फिजिकल सिम। सेंटर में मेटल की फ्रेम है और ये रियर साइड का ग्लास मैट फिनिश के साथ आता है। जिनको कॉम्पैक्ट साइज का फ्लैगशिप फोन चाहिए नॉर्मल यूसेज के लिए, उनके लिए ये काफी अच्छा फोन है। इसी के साथ इस फोन की डिस्प्ले भी बढ़िया है। सिक्स पॉइंट वन इंच की डायनामिक एमोलेड डिस्प्ले है वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ और आईफोन में आपको साठ हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पर वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। गोरिल्ला ग्लास विक्टस टू की प्रोडक्शन ऑफर की गई है। बेजल की तरफ देखोगे तो काफी सिमेट्रिकल बेजल है, दिखने में डिस्प्ले प्रीमियम लगती है। आउटडोर कंडीशन में भी डिस्प्ले चेक करवाता हूं, डिस्प्ले विजिबल रहती है। Ultrasonic in display fingerprint sensor इस फोन में ऑफर किया गया है। इसका फायदा ये है नॉर्मल फिंगरप्रिंट सेंसर से ये बेटर परफॉर्म करता है। आपकी फिंगर स्वेटी है या फिर ऑयली है, उस कंडीशन में भी ये फोन को अनलॉक कर देता है। मल्टीमीडिया का जो एक्सपीरियंस है वो भी काफी अच्छा है। जो कलर्स हैं, सैचुरेशन लेवल है, वो सारी चीजें वेल बैलेंस हैं। नेटफ्लिक्स में एच डी आर टेन का सपोर्ट है। ये फोन डुअल स्पीकर के साथ आता है। साउंड की जो रिचनेस है, क्वालिटी है, वो लाउड है।
साउंड क्वालिटी को लेकर मुझे इस फोन में कोई भी इश्यू देखने को नहीं मिला, काफ़ी अच्छी इस फोन की साउंड क्वालिटी है। अब दोस्तों परफॉर्मेंस की बात करें तो इस फोन में लास्ट ईयर का जो फ्लैगशिप चिपसेट था Qualcomm Snapdragon eight gen two processor specially design for Galaxy, वो प्रोसेसर इस फोन में ऑफर किया गया है। अब दोस्तों एक इंपॉर्टेंट चीज, इस फोन का जो बेस वेरिएंट है one twenty eight G B internal storage, वहां पर आपको U F S three point one का स्टोरेज देखने को मिलता है और जो to fifty six G B वाला वेरिएंट है U F S four point zero का स्टोरेज का टाइप है। हालांकि one twenty eight G B वाला जो वेरिएंट है वो भी अच्छा ही परफॉर्म करता है, कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन अगर आपको to fifty six G B वाला जो वेरिएंट है वो forty one thousand, forty two thousand तक भी मिल जाता है, तो डेफिनेटली आप उसी वेरिएंट को कंसीडर कीजिए जहां पर आपको स्टोरेज भी ज्यादा देखने को मिलेगी। No doubt U F S four point zero का जो स्टोरेज का टाइप है वो बेटर है compare to U F S three point one, कोई शक इसमें नहीं है। आप इस फोन में अच्छी गेमिंग कर सकते हैं, लेकिन ये फोन कॉम्पैक्ट साइज के होते हैं, इसके अंदर बैटरी छोटी होती है और हीट होने के चांसेस भी ज्यादा होते हैं और फिर बैटरी ड्रेन होती है। बी जी एम आई में दोस्तों नब्बे एफ पी एस का सपोर्ट मिलता है। ये फोन अच्छी गेमिंग आपको करवा देगा, लेकिन फिर जल्दी से बैटरी ड्रेन होती है, तो ये चीज आप ध्यान में रखना। तो स्पेशली अगर आपकी रिक्वायरमेंट है कि भाई मुझे ज्यादा गेमिंग करनी है और हैवी गेमिंग करनी है, तो फिर आप कोई दूसरा डिवाइस देख सकते हैं जैसे कि iQOO Neo nine Pro है। बाकी कैजुअल गेमिंग अगर आप करते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस फोन में दोस्तों जो ए आई के फीचर्स मिलते हैं वो काफी ज्यादा यूजफुल हैं, जो हमें आईफोन थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन में भी देखने को नहीं मिलते और आगे भी देखने को नहीं मिलेंगे। अभी ये फोन एंड्रॉइड फोर्टीन पर चलता है, एंड्रॉइड सेवनटीन तक आपको अपडेट देखने को मिलेंगे और पांच साल की security patch update, four G, five G, WiFi, Bluetooth, तो यहां पर भी मुझे कनेक्टिविटी को लेकर कोई भी इश्यू देखने को नहीं मिला। आप इस फोन में सामने वाले को बिना बताए कॉल को रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं, तो ये चीज भी अच्छी है। तो ये थी दोस्तों बेस्ट स्मार्टफोन डील जो मैंने आपके साथ शेयर करना जरूरी समझा। फिर भी दोस्तों अगर आपके मन में कोई भी सवाल बाकी रह जाता है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं आपका इंतजार करूंगा नेक्स्ट वीडियो में। ख्याल रखिए अपना और अपने चाहने वालों का। Take care.